Hello dear student, welcome to ATP Star. I am Priya Gautam, your physics faculty. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो NTSE सेकंड स्टेज का पेपर हुआ है उसमें सेट का फिजिक्स का पेपर। फिजिक्स के पेपर की अगर मैं बात करूं तो 14 क्वेश्चंस में से 10 क्वेश्चन सीधे सीधे ऐसे आएंगे जो आपने बहुत आसानी से कर लिए होंगे, जिनको करने में बहुत डिफिकल्टी नहीं हुई होगी। टू या थ्री क्वेश्चंस ऐसे थे जिसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगा होगा और टू और थ्री क्वेश्चंस ऐसे थे जिसमें थोड़ा सा सोचने की जरूरत पड़ी है। बाकी ओवरऑल पेपर इजी था, ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस पेपर में नहीं आए थे। तो वही डिस्कस हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन की बात करूं अगर, तो a train moving at a uniform 90 kilometre per hour is approaching a flag station whose platform is 5 metre long. मतलब एक ट्रेन है जो किस स्पीड से चल रही है, 90 किलोमीटर पर आवर से। मतलब इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, अगर मैं ट्रेन की स्पीड की अगर आपसे बात करूं तो ट्रेन की स्पीड कितनी हो जाएगी, 90 किलोमीटर का मतलब क्या हो गया, 25 मीटर पर सेकंड। और स्टेशन की जो लेंथ है वो दी हुई है 500 मीटर। ठीक है, ये स्टेशन है, मान लो यहां से शुरू हुआ स्टेशन और यहां पर स्टेशन खत्म हो गया। आगे क्या दिया हुआ है, station master is standing at the से at the centre of the platform. Centre of the platform का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर कहीं खड़ा हुआ है, तो यहाँ खड़ा हुआ है तो ये वाली जो डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी 250, और ये वाली जो डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी 250। यहां तक क्लियर है। आगे क्या बोल रहे हैं, train start blowing whistle when engine is 1 kilometer away from near the end of the platform and the continuous blowing whistle till engine cross the platform without stopping. मतलब यहाँ पर ये इस स्टेशन से एक किलोमीटर पहले से ही हॉर्न बजना स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, अब यार देखो यहाँ पर ट्रेन की लेंथ नहीं दी हुई है, वो हमारे किसी काम की भी नहीं है, क्योंकि जो विसल साउंड प्रोड्यूस हो रहा है वो ट्रेन के इंजन से हो रहा है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ इसकी टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी, तो वो आप बोल दोगे मुझे कि मैम 1500 मीटर, 1 किलोमीटर मतलब 1000 मीटर और फिफ्टीन फाइव हंड्रेड मीटर का क्या है, स्टेशन है, तो टोटल कितनी हो गई 1500 मीटर। यहां तक की बात समझ में आ रही है। ठीक है, आगे क्या बोल रहा है, if the speed of sound is assumed to be 300 metre per second, जो विसल बजी है उससे जो साउंड आया है उस साउंड की स्पीड कितनी दी हुई है, 300 metre per second, then the duration of which station master hear the whistle, then the duration for which station master hears the whistle, कितने टाइम ड्यूरेशन तक उसको विसल सुनाई दे रही होगी। अब यार अगर मैं बात करूं टोटल, अगर मैं आपसे बात करूं तो यहां से ही जब ट्रेन थी तो विसल बजना स्टार्ट हो गई थी, यहां पर जब ट्रेन थी तभी विसल बजना स्टार्ट हो गई थी। तो टाइम पहले तो मुझे बताओ कि टोटल टाइम कितना, ट्रेन कितना टाइम लेगी इस पूरे स्टेशन को दोनों पॉइंट्स को क्रॉस करने में। ये पॉइंट फर्स्ट है और ये पॉइंट सेकंड है, तो टोटल जो टाइम लेगी दोनों को क्रॉस करने में वो कितना हो जाएगा, 25 मीटर पर सेकंड से चल रही है, टोटल डिस्टेंस कितना है? 1500। तो टाइम कितना हो जाएगा ट्रेन क्रॉस करने में कितना टाइम लगाएगी? 1500 divided by 25, 1500 divided by 1500 divided, sorry total कितना है 1500, और कितने स्पीड से चल रही है 25, तो टोटल कितना टाइम हो जाएगा 16 सेकंड। टोटल कितना टाइम हो जाएगा 16 सेकंड। अब मैं बात करूं कि फर्स्ट साउंड कहां से प्रोड्यूस होगा। फर्स्ट साउंड यहां से प्रोड्यूस होगा जब ट्रेन यहां थी, मतलब 1000 मीटर तो ये हो गए और 25, और यहां पे खड़ा है स्टेशन मास्टर, इस पॉइंट पर खड़ा है स्टेशन मास्टर, मतलब 1000 प्लस 250, मतलब वहां से हॉर्न बजेगा तो कहां तक 1250 मीटर, इतना तो मीटर साउंड चलेगा। और साउंड किस स्पीड से चल रहा है 300, तो यहां से जब फर्स्ट, फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस होगा तो first sound produce will heard after time T one मान लेते हैं, तो वो कितना हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा, कितना चला 1000 प्लस 250, तो यहाँ तक, यहाँ तक तो 250 है ना, और यहाँ पर 1000, तो कितना हो गया 1250। और ट्रेन साउंड किस स्पीड से चल रहा है 300, साउंड किस स्पीड से चल रहा है 300, तो 0 से 0 यहाँ कट गए, ये हो गया 125 डिवाइडेड बाय 30। अब बात करते हैं कि जब लास्ट में लास्ट साउंड प्रोड्यूस होगा, जब लास्ट, लास्ट साउंड प्रोड्यूस होगा तो 60 सेकंड्स तो किसको लगे, ट्रेन को यहां से यहां पहुंचने में लगे, तो टाइम मान लो टी टू है, तो 60 सेकंड को ट्रेन को यहां से यहां पहुंचने में लगे, प्लस अब ये डिस्टेंस कितना बचा 250, तो ये कितना हो गया 250 डिवाइडेड बाय, और साउंड किस स्पीड से चल रहा है 300, तो 0 से 0 कट गया, 250 डिवाइडेड बाय 30, ये कितना हो जाएगा 1825 डिवाइडेड बाय 30। अब इस पूरे में से, अब इस पूरे में से हम अगर टाइम डिफरेंस निकालें तो टी वन को इसमें से माइनस कर दें तो हमें सिर्फ वो टाइम मिल जाएगा, हमें सिर्फ वो टाइम मिल जाएगा जिस टाइम पर विसल स्टेशन मास्टर को सुनाई देगी। तो माइनस कर देते हैं 182530 में से 1825 divided by 13 minus 125 divided by 30, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर कितना बचेगा 1700 डिवाइडेड बाय 30। तो अगर आपको इससे यहाँ से कट करोगे तो ये कितना आएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा fifteen point six, six three जा एटीन पॉइंट सिक्स फाइव समथिंग कुछ आएगा, ठीक है, point six seven seconds, five six fifty six point six seven something answer आएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में आपको सीधा सीधा एक पहले तो टाइम निकालना था, जहां फर्स्ट, फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस होगा वो मैंने निकाल लिया, ठीक है, टी टू जहां सेकंड साउंड प्रोड्यूस होगा, प्लस टोटल ट्रेन को पूरा स्टेशन के दोनों पॉइंट्स एंड क्रॉस करने में टाइम लगेगा, उसमें से टाइम डिफरेंस निकाल लेंगे, वही टाइम डिफरेंस क्या हो जाएगा, स्टेशन मास्टर को साउंड सुनाई देगा। तो ये ऑप्शन आपका सेकंड करेक्ट हो जाएगा। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं तो वो क्या है, a swimmer can swim in still water at a speed of 15 kilometre, मतलब स्विमर अगर स्टिल वाटर में स्विम करता है तो उसकी स्पीड दी हुई है 15 किलोमीटर पर hour. और अब देखो यार सारे ऑप्शंस किलोमीटर पर आवर में दिए हुए हैं तो आपको यूनिट चेंज करने की जरूरत नहीं है, ये आपका टाइम सेविंग चीजें होती है, तो ये आपको चीजें ध्यान में रखनी होती है। और river is flowing at 5 kilometre per hour, अगर जो रिवर है वो 5 किलोमीटर पर आवर से फ्लो हो रही है तो the swimmer start from a point and swim 1 kilometre up stream, मतलब 1 किलोमीटर गया फिर उसके बाद रिटर्न आया, वापस 1 किलोमीटर आया होगा, ठीक है, डाउन स्ट्रीम एक बार वापस, एक तो एक तो एक बार तो रिवर के फ्लो के साथ स्विम करा होगा, एक बार रिवर के फ्लो के अपोजिट स्विम करा होगा, ठीक है। तो जब रिवर के फ्लो के साथ स्विम करेगा तो खुद की स्पीड प्लस रिवर के वाटर की स्पीड 15 प्लस 5 कितनी हो जाएगी, 20 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और जब वापस रिटर्न आएगा डाउन स्ट्रीम पे तब खुद की speed 15 minus 5 kilometre per hour, relative speed निकाल लेंगे, तो जब डाउन स्ट्रीम आएगा तो स्पीड कितनी हो जाएगी, किलोमीटर पर आवर। अब इसमें भी 1 किलोमीटर आया, इसमें भी 1 किलोमीटर आया, तो अपन को एवरेज स्पीड निकालनी है। तो एवरेज स्पीड क्या होता है, total distance divided by total time. Total distance कितना है, एवरेज स्पीड निकालेंगे। एवरेज स्पीड के लिए टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, 2 किलोमीटर, और टोटल टाइम इसमें कितना टाइम लगा होगा, 1 किलोमीटर डिवाइडेड बाय 20, तो 1 by 20 plus 1 divided by 10, 15 minus five किया तो 10, 15 माइनस 5 किया तो 10 किलोमीटर पर आवर, तो 1 बाई 10, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, 2 बाई 20 कॉमन आ जाएँगे तो ऊपर आ जाएगा आपका 3, तो 2 बाई 3 इंटू 20, ये हो जाएगा 40 by 3 metre per second. Easy था, 40 बाई 3 मीटर पर सेकेंड। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 3 ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, इजी था। नेक्स्ट देखो, a car P is moving with a uniform speed, एक कार है जो एक यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है, कितना, 72 kilometre per hour towards the another car Q जो रेस्ट पे है। ये P है, ये कार P है जो चल रही है यूनिफॉर्म स्पीड से, मतलब एक्सेलरेशन नहीं है इसके पास, किलोमीटर पर आवर, मतलब ये किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 20 मीटर पर सेकंड, ठीक है। अब जब ये चल रही है तो Q कहाँ है, रेस्ट पे है, तो Q की इनिशियल वेलोसिटी कितनी हो गई, 0। On a straight level road at a particular instant, किसी एक इंस्टेंट पर when the distance travel between P and Q 525, अब ये चल रही है, चल रही है, चल रही है, चल रही है, लेकिन ये P जब यहाँ पहुँच गई और जब इनके बीच का डिस्टेंस कितना बचा, 525 मीटर बचा, तब Q ने अचानक से स्टार्ट कर दिया चलना, और किस एक्सेलरेशन से, 2 मीटर पर सेकंड एक्सेलरेशन से, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन से।
Towards the P, P की तरफ। Find the distance travel by the Q when both the car meets. हमें बताना है कि Q ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया होगा, कब तक, जब तक दोनों नहीं मिलती है। हम मान लेते हैं कि T time लगा दोनों को मिलने में, लेट T time लगा, T time, T time will take they meet, ठीक है, T time लगा दोनों को मिलने में। तो सबसे पहले Q की इनिशियल, अगर मैं P की इनिशियल वेलोसिटी की बात करूं तो 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो S P कितना, अगर अभी भी Q rest पे है मान लो, ठीक है, तो P के पास मान लो ये एक्सेलरेशन है, Q के पास नहीं है, P के पास ये एक्सेलरेशन है, ठीक है, तो 525 जाने में इसको कितना टाइम लगेगा, S is equal to U T plus half A T square. S कितना है 525, U initial velocity 20 और T plus half A acceleration to T का स्क्वायर, तो 2 से 2 कट गया, ठीक है, तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी t square plus twenty minus five twenty five is equal to zero. यहाँ से t मिल जाएगा, इसके दो टाइम मिलेंगे, एक तो t, दो फैक्टर्स होंगे t minus fifteen और t plus thirty five is equal to zero. अगर आपको ऐसे फैक्टर्स करने नहीं आ रहे तो आप वो भी लगा सकते हैं formula, t is equal to क्या हो जाएगा, minus b plus minus under root b square minus four A C divided by two A, वो वाला formula भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो टाइम नेगेटिव तो हो नहीं सकता, तो ये वाला तो लेंगे नहीं, हम सिर्फ क्या लेंगे t minus fifteen is equal to zero, तो t की वैल्यू 15 सेकेंड, मतलब अगर अभी भी क्यू रेस्ट पे होता तो p को यहाँ तक जाने में 15 सेकेंड्स लगते हैं क्योंकि टोटल टाइम लगता। अब दोनों आ रहे हैं तब भी टोटल टाइम कितना लगेगा, 15 सेकेंड्स। अब इस 15 सेकेंड्स को मैं सिर्फ s के लिए लगा दूं तो s के, s के लिए s is equal to U T, मतलब distance travel by the Q, U T plus half A T square. Initial velocity तो इसके पास जीरो है तो ये वाली टर्म तो जीरो हो जाएगी, सिर्फ हाफ ए टी स्क्वायर करेंगे तो हाफ एक्सेलरेशन कितना है और टी मतलब 15 सेकेंड्स का स्क्वायर, 2 से 2 कट गया, 15 का स्क्वायर कितना होता है 225, तो distance travel by the Q 225 metre, distance travel by the Q is equal to 225 metre, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद moving on next question, figure shows the velocity versus time graph. हमको क्या दिया हुआ है, वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ दिया हुआ है। For a block of mass 50 gram sliding on a rough floor, the average rate at which energy dissipates in joule per second, मतलब पावर की बात कर रहा है, joule per second, energy divided by time की बात कर रहा है, due to the force of the friction, friction की वजह से जो एनर्जी का लॉस हुआ है वो हमको बताना है। अब यार जो एनर्जी का लॉस होगा बाय the friction वो कितना हो जाएगा, rate of energy Rate of energy dissipates, dissipates is equal to change in kinetic energy divided by time interval. Change in kinetic energy, change in kinetic energy divided by time interval. अब एक बात बताओ यार, इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी? जीरो। फाइनल वेलोसिटी कितनी हो गई? 80। तो final, uh, final minus change in kinetic energy मतलब final kinetic energy minus initial kinetic energy. तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल कितनी होगी? जीरो। तो फाइनल माइनस जीरो करेंगे तो सिर्फ फाइनल आएगा। तो कितना लिखोगे यहाँ पर? हाफ एम वी स्क्वायर। तो हाफ मास कितना दिया हुआ है? 50 ग्राम। इसको किलोग्राम में चेंज करोगे 50 divided by thousand, 50 divided by thousand into V square, 80 into 80, final कितनी हो गई? 80 metre per second divided by total time कितना लग रहा है? देखो 0 से आर 8 सेकंड्स तक, तो 0 से 8 सेकंड्स तक मतलब टाइम इंटरवल कितना हो गया? 8। तो यहाँ 1000 से तो ये 0 0 0 और 8 से ये कट गया, 2 से ये 8 कट गया 4 टाइम्स, तो ये कितना हो गया? 5 4 जा 20, 20 जूल पर सेकेंड। कितना आंसर आ जाएगा? 20 जूल पर सेकेंड। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? 3 ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इजी था, कुछ भी ऐसा नहीं था कि जिसमें आपको सोचना पड़े। नेक्स्ट देखो, a ball of a mass 100 grams, 100 grams की बॉल है, is drop from a height of 1 metre, एक मीटर की हाइट से ड्रॉप करते हैं। It's loses 10% of its energy every time when it's bounce off the floor. जितनी बार फ्लोर पर बाउंस करेगी उतनी बार अपनी 10% एनर्जी का निकल मतलब लॉस, लॉस हो जाएगा। इसके बाद it can reaches the half way to maximum height, its kinetic energy up to the would be take G is equal to 10 metre. अगर ये थ्री, थर्ड बाउंस के बाद हाफ हाइट तक आती है तो हमें इसकी फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो होगी वो बतानी है। इसके पास कितनी काइनेटिक मैक्सिमम हाइट हाफ तक आ जाएगी ये 3 बाउंस के बाद। तो यार एक बात बताओ, सबसे पहले तो इसके पास टोटल एनर्जी कितनी होगी, क्योंकि ये 1 मीटर की हाइट पे है और इसका मास है कितना? 100 ग्राम, मतलब मास कितना है इसका? 100 डिवाइडेड बाय 1000 किलोग्राम। तो इसके पास शुरू में कितनी एनर्जी होगी और वही एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगी, एम जी एच। मास कितना दिया हुआ है? 10 बाई थाउजेंड किलोग्राम। जी कितना लेना है? लिखा हुआ है 10 metre per second square into one, one क्या लिखा है? 1 मीटर हाइट, एम जी एच इतनी है, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर 3 बाउंस हो गए तो एक बाउंस में 10% एनर्जी का लॉस हो गया, मतलब अब कितनी बची? 90%, ठीक है। तो after three bounce, after three, after third bounce, या कोलिजन, काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, एम जी एच ये, अ, 10 divided by 1000 into G into 1। पहले बाउंस में कितनी काइनेटिक एनर्जी गई, 10%, बची कितनी, 90 डिवाइडेड बाय 100। दोबारा से फिर इसका 10% चला गया, बची कितनी, 90 डिवाइडेड बाय 100, 90%। फिर इसका 10% चला गया, बची कितनी, 90 डिवाइडेड बाय 100। ये तो थर्ड बाउंस तक की बात हो गई। कितना हो गया, 1000 से 1 2 3, ठीक है, और, और कितना हो गया, 1 2 से 1 2, तो कितना बचा ये यहाँ पर, और ये 100 था ना यहाँ पर, एक जीरो से एक जीरो और, तो ये बचा 9 into nine into nine divided by 1000, ठीक है, तो नाइन नाइन जा एटी वन, और ये कितना हो जाएगा, अ, seven two nine divided by thousand is equal to point seven two nine joule. अभी तक ये एनर्जी तो थर्ड बाउंस तक है, उसके बाद ये हाफ हाइट तक चला गया, यहाँ तक, मतलब एक बटा वन हाफ मीटर तक। अब इसके पास एनर्जी कितनी हो जाएगी, इसकी आधी हो जाएगी, हाफ मीटर तक चला गया तो इसकी आधी कर दो, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी उसके पास, जो वो पूछ रहा है हमसे, ठीक है, इट्स काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल जो बचेगी is equal to point seven two nine divided by two, point seven two nine divided by two, तो ये हो जाएगी 0.36। इसने लिखा है कि 2 डेसिमल तक आंसर दोगे तो भी चलेगा, तो 0.36 जूल। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सेकंड। इजी था, ज्यादा मुश्किल नहीं था। Next moving on, a block of mass 3 KG and the density rho, एक 3 केजी का ब्लॉक है जिसकी डेंसिटी दी हुई है रो, ठीक है, suspended from a spring balance is immersed in a liquid. और वो ब्लॉक किसमें इमर्ज में लिक्विड है, किससे, किससे कनेक्टेड है वो, स्प्रिंग बैलेंस से, जो कि उसमें लिक्विड में इमर्ज्ड है। In a liquid of density, liquid की density rho by 3, then the balance would read weight as. अब यार देखो जो स्प्रिंग बैलेंस रीडिंग आएगी, reading, reading in spring balance, spring balance, तो वो क्या, एक तो उसके एक्चुअल वेट में से जो थ्रस्ट होगा, ब्लॉक का थ्रस्ट होगा वो माइनस हो जाएगा, is equal to actual weight, actual weight minus upthrust, जो भी अपथ्रस्ट होगा वो क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। तो इसके लिए एम जी लिखोगे तो एम जी, एम जी मास को क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो इसका वॉल्यूम कितना मान लो, वी मान लो, वॉल्यूम कितना मान लो, वी, तो रो वी जी माइनस, अब अपथ्रस्ट के लिए जो डेंसिटी लिक्विड की वो कितनी होगी, rho by three, rho by three V G, तो यहाँ से कितना आ जाएगा ये two by three rho V G, इसको रो इंटू we को मास लिख दो एम, तो ये कितना आ जाएगा two by three M G, mass कितना दिया हुआ है थ्री के जी, तो two by three into three G, three से थ्री कट गया is equal to two G, मतलब टू जी तो स्प्रिंग बैलेंस मास बताना है, ये तो वेट मेजर करेगा, मास बताना है, अगर वेट टू जी है तो मास कितना हो जाएगा, जी से डिवाइड करके आ जाएगा, तो मास कितना हो जाएगा टू के जी। कितनी रीडिंग, वो कितनी रीडिंग लेगा टू के जी, तो फोर ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फोर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next moving on, cost of coal is rupees 5 per kg and can produce energy of 20 joule per kilogram. If a power station uses coal to produce electricity with 25% efficiency, then the cost of coal for producing 1 unit of electricity in rupees. तो यार देखो 1 किलो वोट को अगर आप किसमें चेंज करोगे, 1 किलो एनर्जी में चेंज करोगे, तो 1 किलो वोट के लिए एनर्जी कितनी हो जाती है 3.6 into ten to power six. अब इसको किससे डिवाइड कर देंगे, एक पर केजी कैन प्रोड्यूस, एक जो 5 रुपीज में हमको केजी में एनर्जी मिल रही है कितनी 20, और इसको ये एम भी है तो इसको चेंज करेंगे टेन टू पावर सिक्स से, इनटू हमें एफिशिएंसी उसकी सिर्फ 25% मिल रही है, सिर्फ 25% मिल रही है, मतलब 100 डिवाइडेड बाय 25 इनटू एक, इसको किससे कॉस्ट से डिवाइड कर देंगे 5 से, ठीक है, तो आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखो टेन टू पावर सिक्स से टेन टू पावर सिक्स कट गया, पॉइंट हटा दो या जीरो लगा दो, टू जीरो से टू जीरो चले गए, 5 से 25 5 टाइम्स और ये 2 से 18 टाइम्स, तो मतलब ये हो गया 18 बाई 5, तो ये कुछ हो जाएगा हमारा three point six, three point six rupees, three point six rupees, मतलब आपको सेकंड ऑप्शन करेक्ट लगाना है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, सेकंड, बहुत ईजी था। Next moving on, two different instruments says guitar, uh, and high harmonium playing same music, their sound appears different through they play some frequency. देखो यार, ये क्लास में भी बताया जाता है कि अगर मान लो दो सोर्सेस की, uh, फ्रीक्वेंसी सेम है या पिच भी सेम है, या फिर आपको ये बताओ कि दो, दो इंसान है, आपके दो दोस्त है, वो दोनों सेम फ्रीक्वेंसी से बात करते हैं, फिर भी आप उनकी आवाज़ों को पहचान लेते हो। जब उसका फोन आता है तो आप पहचान लेते हो ये वो बात कर रहा है, जब उसका फोन आता है तो आप पहचान लेते हो ये वो वाला दोस्त बात कर रहा है। ये जो डिफरेंस है वो कैसे पता लगता है? ये जो डिफरेंस है ये पता लगता है क्वालिटी ऑफ साउंड से, ये पता लगता है क्वालिटी ऑफ साउंड से। मतलब अगर मान लो किसी भी दो सोर्सेज से जो साउंड्स निकल रहे हैं उनकी फ्रीक्वेंसी भी सेम है और पिच भी सेम है, लेकिन अगर उनका वेव फॉर्म अलग-अलग है, मान लो किसी का वेव फॉर्म आ रहा है ऐसा और किसी का वेव फॉर्म आ रहा है मान लो ऐसा, जबकि टाइम पिच फ्रीक्वेंसी सब सेम है, तो वेव फॉर्म मतलब क्वालिटी ऑफ साउंड अलग अलग है, उसकी वजह से हम डिफरेंस पता लगा सकते हैं कि सोर्स कौन सा है, ये गिटार है या हारमोनियम है या फ्लूट है, ठीक है। तो ये हम पता लगा सकते हैं। तो क्वालिटी ऑफ साउंड इसका आंसर हो जाएगा। तो कौन सा, they have same loudness, no, they have played the different person, no, they have, uh, they have different qualities, तो दे हैव डिफरेंट क्वालिटीज, ठीक है। तो they have different qualities answer हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये तो बिल्कुल ऐसे ही लगा देना था। नेक्स्ट देखो, sound travels, uh, sound travels at a speed of 1450 meter per second through water. A submarine detects objects around it by sending sound waves, ठीक है, एंड डिटेक्टेड इको। सबमरीन है, ये सबमरीन है, ठीक है, और यहाँ पर इसको कुछ ऑब्जेक्ट का पता लगाना है कि है या नहीं। अब इसको डिटेक्ट होता है एक ऑब्जेक्ट, किस कैसे डिटेक्ट होता है, ये क्या करते हैं, अल्ट्रावायलेट साउंड, अल्ट्रा, अल्ट्रासाउंड यहाँ से भेजते हैं, अल्ट्रासाउंड यहाँ से भेजते हैं और इको टकराकर वापस इनको सुनाई देती है और ये उसको सुनते हैं इको को। तो यार जो साउंड ट्रेवल करेगा वो एक बार तो जाएगा और एक बार वापस आएगा, मतलब साउंड ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, टू एस, ठीक है, और total distance is equal to velocity into time, ठीक है। तो साउंड की जो वेलोसिटी है वो कितनी दी हुई है, 1450 इंटू टाइम कितना है, 4 सेकेंड। टाइम कितना दिया हुआ है इसने, 4 सेकेंड इंटू 4, तो 2 से यहाँ पर ये 4 कट गया 2 टाइम्स, तो S is equal to 1452 into 2, तो ये यहाँ पर आ जाएगा 2900 मीटर, और किलोमीटर में चेंज करेंगे तो 2.9 किलोमीटर। तो देखो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है, देखो 2.9 किलोमीटर सेकंड ऑप्शन आपको यहाँ पर करेक्ट मिल जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन आपको, सेकंड ऑप्शन में आपको इसको टिक करना है। Next moving on, A small pencil of length 10 centimeter is kept along the axis of concave mirror of radius of curvature 40 centimeter. एक कॉन्केव मिरर है, कॉन्केव मिरर है जिस पर एक पेंसिल ऑब्जेक्ट है और उस पेंसिल का जो लेंथ है वो 10 सेंटीमीटर है, और पेंसिल कैसे रखा हुआ है, मिरर से बिल्कुल उसकी टिप टच हो रही है, मिरर से उसकी टिप टच हो रही है। तो यार u is equal to कितना हो जाएगा, माइनस टेन सेंटीमीटर। इतना तो समझ में आ गया। रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया हुआ है 40 सेंटीमीटर, तो f कितना हो जाएगा for concave mirror, minus twenty centimetre. तो मिरर का formula लगा देंगे। हमसे क्या पूछा है, पेंसिल का जो इमेज बनेगा उसका साइज पूछा है, तो 1 by v plus 1 by u is equal to 1 by f. तो 1 by v is equal to 1 by f क्या लिखोगे, one, one by minus twenty, और ये u इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा 1 बाई टेन, तो ये यहाँ से कितना हो जाएगा, वन बाई ट्वेंटी आ जाएगा। तो v कितना हो गया, ट्वेंटी सेंटीमीटर, यानी इमेज का जो साइज है वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। मतलब पेंसिल का जो इमेज बनेगा उसका साइज हमको कितना दिखाई देगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। मतलब थ्री ऑप्शन आपको यहाँ पर करेक्ट लगाना है, थ्री ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, A 10 volt battery is connected to a series combination of two resistance of 400 ohm and 600 ohm. तो डायग्राम बना लेते हैं जैसे जैसे कह रहा है। तो 400, 4000 और 6000 ओम रेजिस्टेंस सीरीज में लगे हुए हैं और 6000 ये सीरीज में लगे हुए हैं। और नॉन आइडियल वोल्ट किसके, ये किसके साथ, 10 वोल्ट की बैटरी के साथ, तो 10 वोल्ट की बैटरी के साथ इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये 10 वोल्ट की बैटरी, समझ में आ गई बात। A ideal voltmeter of resistance 10,000 ohm connected across the 4 ohm reads 3.226 volt. ठीक है, अगर मैं इस 4000 वाले के साथ एक वोल्ट अक्रॉस एक वोल्ट मीटर कनेक्ट करती हूँ तो उस वोल्ट मीटर का खुद का रेजिस्टेंस कितना है, 10,000, तो मुझे जो वोल्ट मीटर की रीडिंग मिलेगी वो मिलेगी मुझे 3.226। एक बात बताऊं, इस वाले जो फर्स्ट केस है इसका इस क्वेश्चन में कोई यूज नहीं है, आपको आगे पढ़ना है क्या दिया हुआ है। What would be the value is the same volt meter correct across the 6000। अगर उसी वोल्ट मीटर को मैं 6000 के अक्रॉस कनेक्ट करूंगी तो मुझे वोल्ट मीटर की कितनी रीडिंग मिलेगी, और सेम वोल्ट मीटर है, सेम वोल्ट मीटर है मतलब उसका रेजिस्टेंस कितना है 10,000, तो 6 वोल्ट के अक्रॉस ही डायरेक्ट कनेक्ट कर रही हूँ। वोल्ट मीटर है जिसका रेजिस्टेंस है 10,000, ठीक है। अब आप ये बताओ ये जो वोल्ट मीटर है किन के बीच का मेजर करेगा, जो, अ, वोल्टेज है वो कहां से कहां मेजर करेगा, इस पॉइंट से इस पॉइंट, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये दोनों तो किसमें जुड़े हुए हैं, सीरीज में, नहीं ये दोनों पहले पैरेलल में है, सिक्स, सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड और टेन थाउजेंड किसमें है, सीरीज पैरेलल में, ये दोनों है पैरेलल में। तो इसके लिए आप क्या लिख दोगे, आ, six thousand into ten thousand plus sixteen thousand, तो थ्री जीरो से ये थ्री जीरो कट गए, तो ये क्या बच गया, sixty thousand divided by sixteen, sixty thousand divided by, ये इन, इन दोनों का पैरेलल निकाल रही हूँ क्योंकि दोनों किस में लगे हुए हैं, पैरेलल में लगे हुए हैं, ये दोनों किस में लगे हुए हैं, पैरेलल में लगे हुए हैं। तो यहां से देखो इनका कितना रेजिस्टेंस आ जाएगा, इसको आप कट करोगे तो थ्री सेवन फाइव जीरो ओम। अब यार देखो ये जो वोल्ट मीटर है ना वो सिर्फ इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का ही वोल्टेज मेजर करेगा, लेकिन अगर टोटल आर इक्विवेलेंट की बात करूं तो आर इक्विवेलेंट क्या होगा, अब इसके साथ पैरेलल में फोर थाउजेंड है तो ये प्लस हो जाएगा उसके साथ, प्लस फोर थाउजेंड मतलब सेवन सेवन फाइव जीरो। अब मुझे टोटल करंट निकालना है सर्किट का, तो करंट कैसे है, V is equal to I R, वोल्टेज के लिए क्या लिखेंगे? अब मुझे क्या पूछा है, इस वोल्ट मीटर में कितनी रीडिंग आएगी, तो V, और करंट कितना है टोटल सर्किट, सर्किट का, टोटल करंट कितना है, टोटल वोल्टेज कितना 10, और टोटल आर इक्विवेलेंट कितना 7750। तो ये तो कितना हो गया मेरा करंट I, ये वाला आई, ये तो हो गया करंट इनटू, अब मुझे वो रेजिस्टेंस निकालना है जिसके अक्रॉस ये वोल्ट मीटर रीडिंग देगा, मुझे वो रेजिस्टेंस लिखना है जिसके अक्रॉस ये वोल्ट मीटर रेजिस्टेंस, तो वो तो सिर्फ इसका और इसका जो पैरेलल वाला आया सिर्फ उसी का बात बता रही है, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का ही देगा, क्योंकि इसी के अक्रॉस लगाया हुआ है, इसने लिखा हुआ है 6000 के अक्रॉस लगाना है, तो इसी के अक्रॉस देगा ये तो, तो मुझे इससे कोई मतलब ही नहीं है। तो इन दोनों का पैरेलल कितना आया था 3750 ओम, ठीक है, तो 3750, 0 से 0 कट गया और ये कुछ आएगा आपका 4.838 वोल्ट, ठीक है, 4.838 वोल्ट, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट? कुछ ही क्वेश्चंस थे जिसमें आपको टाइम लगने वाला है, बाकी डिफिकल्ट नहीं थे, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, कंसिडर टू सर्किट्स, दो सर्किट्स कंसिडर करना है, ठीक है। पहला देखो A, in which n identical bulbs are connected in series across a battery of EMF F. Identical का मतलब क्या है कि जिस सबका resistance R R R R R, सबका रेजिस्टेंस सेम है, आर है, तो यार आइडेंटिकल बल्ब आप सीरीज में लगा रहे हो जिसमें वोल्टेज कितना है ई, तो पावर पूरे टोटल पावर कितनी हो जाएगी सर्किट ए में, टोटल पावर कितनी हो जाएगी? पावर कैसे लिखते हैं, वी स्क्वायर बाई are, तो वी कितना है ई, तो E square by R equivalent, R equivalent कितना होएगा, एन आइडेंटिकल रेजिस्टेंस सीरीज में लगे एन आर। अब ये तो टोटल पावर है, अब मुझे ईच बल्ब की पावर निकालनी है, तो एन बल्ब लगे हैं तो एन से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास एक की पावर आ जाएगी। तो यहाँ पर पी ए क्या है, power dissipating in each bulb in A, तो power dissipating in each bulb, N से डिवाइड कर दूं इसको तो ये कितना मिल जाएगा ई स्क्वायर बाय, अब इसको एन से डिवाइड करोगे आप तो ये हो जाएगा N square R, E square divided by N square R. यहाँ तक ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड वाले की, दो सर्किट है, बी सर्किट की बात करते हैं, in which N bulb identical है, वापस से रेजिस्टेंस सेम हो जाएगा R, those are connected in a parallel across the similar battery, उसी बैटरी के अक्रॉस, लेकिन अब रजिस्टर, अब बल्ब जो कनेक्टेड है वो किसमें है, पैरेलल में, तो रेजिस्टेंस भी सारे पैरेलल में, तो अगर सेम आइडेंटिकल रेजिस्टेंस पैरेलल में कनेक्टेड हो तो आर इक्विवेलेंट क्या होता है, आर बाई एन, और जो पावर लिखते हैं total power of circuit B is equal to V square by R. अभी भी बैटरी का ईएमएफ कितना है ई, अभी भी बैटरी का ईएमएफ कितना है ई, तो E square by R equivalent, R equivalent अब इस पैरेलल वाले कॉम्बिनेशन के लिए क्या लिखोगे, आर बाई एन, तो ये कितना हो गया N E square by R.
अब एक का निकालना है, मतलब power dissipating in each bulb, तो एन से डिवाइड कर दो, तो पीबी कितना हो जाएगा, PB is equal to, इसको एन से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा ये ई स्क्वायर बाई are. अब हमको इन चारों ऑप्शंस में से ये पता करना है कि कौन सा वाला सही ऑप्शन है, ठीक है। तो हमारे पास पहला रिलेशन देखो, P A is equal to N P B T, P A is equal to N P B T. तो पी ए मेरे पास कितना आ रहा है, E square divided by N square R into N. P B T कितना आ रहा है, E square divided, uh, by R N, मतलब ये आया था N E square, N E square divided by R. तो देख लो यार दोनों बराबर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। ये आर से आर कट गया, ई स्क्वायर से ई स्क्वायर कट गया, ठीक है। यहाँ पर तो वन बाई एन स्क्वायर आ रहा है is equal to N cube के, तो ये फर्स्ट ऑप्शन तो गलत हो गया। सेकंड देखो P B T, P B T मेरे पास कितना आ रहा है, मतलब total power of circuit B, N E square divided by R is equal to N square P A. P A कितना दिया हुआ है, E square N E square divided by N square से एन स्क्वायर कट गया, अब ई स्क्वायर आर सी स्क्वायर, तो मतलब एन इधर आ रहा है इधर तो वन हो गया, तो मतलब ये वाला ऑप्शन भी गलत है। थर्ड वाले ऑप्शन की बात करें, टोटल बी सर्किट की टोटल पावर कितनी है, N E square divided by R is equal to N. A circuit की टोटल पावर कितनी है, E square divided by R, N से एन कट गया। पी बी टी कितनी है, N E square divided by R, और ये कितनी, E square divided by N R, E square divided by N R. तो ये तो वैसे ही सही नहीं है, तो ये तो वैसे ही दिखाई दे रहा है कि सही नहीं है, तो इसको तो वैसे ही गलत कर देना, ठीक है। अब क्या बचा, अब क्या बचा, अब फोर्थ बचा। वैसे तो फोर्थ सही होगा पर करके देख लेते हैं। तो पी बी कितना दिया हुआ है, E square by R is equal to N square P A. P A कितना है, पी ए कितना है, E square divided by N square R. तो एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कट गया, E square R is equal to E square R. Fourth option आपका जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तो चूज द करेक्ट ऑप्शन, तो फोर ऑप्शन आपका करेक्ट है जिस पे आपको टिक लगाना है। नेक्स्ट मूविंग ऑन, यार ये देखो इस क्वेश्चन में यहाँ वाला रेजिस्टेंस दिया नहीं है इसलिए ये बोनस होगा, ठीक है। लेकिन अगर अपन यहाँ वाला रेजिस्टेंस आर रख लेते हैं, वैसे तो ये क्वेश्चन का बोनस है, ठीक है, लेकिन अगर हम यहाँ वाला आर रख लेते हैं तो ये वन बाई थ्री आर, ये two R two R parallel में है तो ये कितना हो जाएगा आर, और ये कितना हो जाएगा थ्री आर, और थ्री आर और आर अगर पैरेलल में है तो थ्री आर और आर पैरेलल में है तो three R into R divided by four R, तो ये थ्री आर बाई फोर। तो सब अब सीरीज में हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा one by three R plus R plus three by four R.
ठीक है। तो उस हिसाब से अगर हम आंसर लिखते हैं तो आएगा 25 डिवाइडेड बाय 12 आर, लेकिन ये वाला ऑप्शन कहीं भी दिया हुआ नहीं है। तो वैसे तो यहाँ का रेजिस्टेंस दिया हुआ है तो बोनस ही है, पर अगर यहाँ का आर भी मान लेते तो आंसर आएगा 25 डिवाइडेड बाय 12 आर, जो कि दिया हुआ नहीं है, इसलिए ये आएगा बोनस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। A body travels the distance AB length L, जो A से B तक की डिस्टेंस है, डायग्राम दिया हुआ है तो टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। A से B तक का डिस्टेंस दिया हुआ है L और विद अ स्पीड कितना चल रहा है 2 मीटर पर सेकेंड। तो यार यहाँ से यहाँ तक का टाइम बता दो जरा, यहाँ से यहाँ तक का टाइम मान लो टी वन है तो कितना कितना हो जाएगा, टी वन कितना हो जाएगा, टोटल डिस्टेंस L, स्पीड कितनी है two, L by two seconds. उसके बाद आगे therefore there after it travels B C L dash, B C दिया हुआ है L dash with speed 1.5 metre per second, यहाँ पर ये दिया हुआ है 1.5 मीटर पर सेकेंड। आगे बढ़ता है and the remaining C C, C C इसने दिया हुआ है एल माइनस एल डैश। तो यार अब आप मुझे बताओ ये एल माइनस एल डैश और ये एल डैश है तो ये कितना हो जाएगा, ये एल हो जाएगा टोटल, ये बी से सी डैश कितनी हो जाएगी, एल डैश हो जाएगी, ठीक है। ये चल रहा है सी से सी डैश तक 0.5 metre per second. Calculate the average speed for this पूरी जर्नी के लिए एवरेज स्पीड बतानी है, assuming that the body takes same time interval between BC and AC। मतलब यहाँ बीसी से सी तक भी मान लो टी टाइम में चला तो टी टू मान लो इसको, और सी से सी डैश में भी सेम टाइम में चल रहा है तो टी थ्री भी टी टाइम में चल रहा है। टोटल डिस्टेंस ये है एल और ये है एल, तो टू एल। तो एवरेज स्पीड के लिए क्या करते हैं, average speed is equal to total time, total distance divided by total time, total distance, total distance divided by total time, ठीक है। टोटल डिस्टेंस कितना है, L plus L, two, two L. Total time T one plus T two plus T three, T one कितना है एल बाई टू प्लस, अब यार ये टी है ये टी है तो मतलब ये टू टी, ठीक है, और लेंथ कितनी है एल, ठीक है, तो एल बाई टू कितने में चलेगा टी, और ये अब टोटल लेंथ कितनी है एल, टोटल लेंथ कितनी दी हुई है एल, तो ये कितने में चलेगा, देखो ये यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ है, ये यहाँ से यहाँ तक ये 1.5 में चल रहा है, और ये यहाँ से यहाँ तक 0 पॉइंट, टाइम सेम है, टाइम सेम है, तो इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी ये मुझे बताओ आप, ये टोटल, अच्छा टोटल लेंथ एल है और यहाँ से यहाँ तक 1.5 point five into T, 1.5 into T, 1 point, यहाँ से यहाँ तक की एल डैश अगर कितना है तो 1.5 into T plus 0.5 into T, 0.5 into T, क्योंकि दोनों सेम टाइम से चल रहे हैं और टोटल लेंथ कितनी है एल, तो ये 1.5 प्लस 0.5 कितनी हो गई 2.0, टी कॉमन आ गया एल, तो टी कितना हो गया यहाँ से पूरे के लिए टी कितना हो गया एल बाई टू, मतलब ये जो T T T two plus T three है ये टोटल कितना हो जाएगा L by two, L by, अच्छा टी कितना, टी की वैल्यू आई है एल बाई टू, तो sorry T T two plus T three, तो वापस एक और एल बाई टू लिखना पड़ेगा, T one L by two, T two के टी की वैल्यू कितनी है एल बाई टू, तो टी टू कितना हो गया एल बाई टू और टी थ्री भी कितना हो गया एल बाई थ्री, तो L by two plus L by two plus L by two कितना हो गया two L divided by three L by two, two ऊपर चले जाएंगे, एल से एल कट गया फोर बाई थ्री, और फोर बाई थ्री कितना होता है one point three three metre per second, one point three three metre per second. Easy था, सब कुछ दिया हुआ है, डायग्राम दिया हुआ है, सिर्फ सॉल्व करना था। यहाँ तक की लेंथ दी हुई है, फटाफट टाइम निकल गया। दोनों का टाइम बराबर है, दोनों का टाइम बराबर है, टी निकाल लो तो वही टाइम उसका आ जाएगा, टी निकाल लिया एल बाई टू तो यही टाइम एल बाई टू यहाँ आ जाएगा, तो ये भी एल बाई टू, ये भी एल बाई टू, तो टोटल टाइम कितना हो गया L by two plus L by two plus L by two. तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट दिख रहा है, सेकंड ऑप्शन आपको यहाँ पर करेक्ट मिल जाएगा, तो सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट. तो ये थे आपके वीडियो सॉल्यूशंस जो कल पेपर हुआ है NTSE का, उसका सेट के जो फिजिक्स के क्वेश्चंस है, मैंने पहले भी बताया कि ओवरऑल इजी पेपर था। 14 में से 10 क्वेश्चंस ऐसे थे जो आपने फटाफट से कर लिए होंगे, 2 या 3 क्वेश्चंस में टाइम लग रहा था, कोई ऐसा बड़ा कंसेप्ट नहीं था जो बहुत ज़्यादा यूनिक हो, टाइम लग रहा था। और एक दो क्वेश्चंस ऐसे थे जिनको मैं आपको सोचने की ज़रूरत पड़ रही थी, जैसे कि वो ट्रेन वाला क्वेश्चन जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो बहुत अच्छा क्वेश्चन था। ऐसे एक दो क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें आपको सोचने की जरूरत पड़ रही, तो ओवरऑल पेपर इजी था। तो फिजिक्स तो आपने बहुत अच्छा ही कर दिया होगा आई होप, ठीक है। तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। Thank you so much.